दोस्तो टेकनिकल जो पॉइंट चैनल देवेचे कवार फिर तो तो अड़ा बहुत बहुत सवागत है जी पंजाब देवेचे एक होर नमी पर्थीदार नोटिफिकेशन आउट हो चुके जी पंजाब देवेचे पर्थी किती जावेगी वख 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 पोस्ता तुसी अपलाई कर सकते हो स्टाफ नर्स हेलपर लैब टेकनिशन आते होर भी बहुत सारी यां पोस्ता अनाउसमेंट कित्यां गजने इनना पोस्ता नोट दसमी पास जी एनम बी एसी नर्सिंग आते ग्रजुएशन वाले केंडेट अपलाई कर सकते हो सारी जानकरी तो अनुस वीडियो देवेचे मिलेगी किरपा करके वीडियो नोट तक जोड़ देखना पंजाब देवेच आनवालियां सरकारी नोकरियां प्राइबेट नोकरियां ते पल पल दी अपडेट दिली तुसी साड़े टेलिग्राम ते बड़ सब ग्रोप नू जवाइन कर सकते हो इनना ग्रोपां दा लिंक तो आनू वीडियो दी डिस्क्रिप्शन बॉक्स देवेच मिलेगा दोस्तो चैनल ते नमे उता चैनल नू सस्क्राइब करके बेल आइकन नू प्रेस कर लो तान जो अग्यान वालियां सारियां वीडियो दा नोटिफ्केशन तो अनू टाइम टू टाइम मिलदा रहे चलो दोस्तो चल दें जी नोटिफ्केशन दे उपर हाँ जी दोस्तो आज दा नोटिफिकेशन टाटा मेमोरियल सेंटर होमी बाबा कैंसर होस्पिटल संगरूर तो अनौसमेंट किता गया जी एडवर्टाइजमेंट नमबर दूसिये तो देख सकते हो चोवी जून दो हजार बाइनू ए नोटिफिकेशन पबलिक किता गया है सिद्धा इंटर्व्यू दे बेशते तो अड़ी सेलेक्शन होवेगी इंटर्व्यू उनती जून दो हजार बाइनू स्वेरे साधे नोवे तो साधे ग्यारा बजे होमी बाबा कैंसर होस्पीटल संगरूर पंजाब विखे होवेगी बखवख पोस्ट ले तुसी अपलाई कर सक देओ पोस्ट अंडिटेल कुछ इस पर कार है जी पोस्ट नंबर एक स्टाफ नर्स दी पोस्ट ले तुसी अपलाई कर सक देओ इस दे वेच नो पोस्ट आ अनाॉंसमेंट कितियां किन्याने जेकर तुसी बी असी नर्सिंग कम्प्लीट किती है जी एनम कम्प्लीट किती है ता तुसी अपलाई कर सकते हो हेल्थ केर दे वेच तो अटेकॉल दो साल दा एक्सपीरियंस होना जरूरी है तनका तो अनुवी हजारतों लेके चाली हजार दे वेच दित्ती जावेगी पोस्ट नमबर दो है जी प्रजेक्ट कॉडिनेटर दियां दो पोस्ट आ ले तुसी अपलाई कर सकते हो एक संग्रूर लई याते एक मुलापर दे लई अनाॉंसमेंट किती गई है जेकर तुसी पोस्ट ग्रेजुएशन डिगरी कंपलीट कीती है पांच साल दा तो अडेकुल एक्सपीरियेंस है तान तुसी अपलाई कर सकते हो तनका तो अनुवी हजार तो चाली हजार दे वेच दित्ती जावेगी पोस्ट नंबर तेरना जी फिल्ड इन्वेस्टिगेटर दियां दो पोस्टा ने एनी ग्रेजुएट डिगरी वाले कंड़ेट अपलाई कर सकते हो दो साल दा तो अडेकोल एक्सपीरियेंस होना चाहिएदा है भी तो चाली दे वेच तो अनुवी तनका दित्ती जावेगी पोस्ट नंबर चारह जी लैब टेकनीशियन दी एक पोस्ट लेज तुसी अपलाई कर सकते हो जेकर तो उसी BSC दे नाल DMLT जाफे DMLT दे नाल तो अडेकोल पंच साल दा एक्सपीरियेंस है तान तो उसी अपलाई कर सकते हो तनका तो अनुव 15,000 तो लेके 25,000 दे वेच दित्ती जावेगी पोस्ट नंबर पांजय जी हैलपर दी एक पोस्ट है इस पोस्ट नो प्लस टू पास केंड़ेट अपलाई कर सकते हो तनका तो अनुव 10,000 तो वी हजार दे वेच दित्ती जावेगी इस दे लई एक्सपीरियेंस दी कोई भी रिक्वियर्मेंट नहीं है पोस्ट नंबर छेय जी एसिस्टेंट डाटा मनेजर दी एक पोस्ट ली तूसी अपलाई कर सकते हो जेकर तूसी ग्रेजुएट डिगरी कंप्लीट कित्ती है कंप्यूटर दी तो अनुचंगी जानकारी है एक साल दा तो अडेकुल एक्सपीरियेंस है रिलेटिड फील्ड दे वेच तां तूसी अपलाई कर सकते हो तनखा तो अनुची हजार एक सो रपिया प्रती मिना दित्ती जावेगी टेंप्रेरी बेस्ते एक पोस्ट अनौसमेंट कित्ते हैं कि यहने इंटर्व्यू दे बेस्ते तो अडेसलेक्शन होवेगी इंट्रेस्टेड केंडिड जो फार्म नो अपलाई करना चोंदे ने वो अपना बायो डाटा कंपलीट करके जा फिर अपना एक रिजूम इस दिना रिसेंट पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ हाते अपने पैन कार्ड दी फोटोकपी हाते अरिजिनल डोकोमेंट ते एक सेट अटेस्टड फोटोकपी हां दा तुसी नाल लाएके रूम नंबर 312 HRD डिपार्टमेंट न्यू सर्जिकल ब्लोक हुमी पाबा कैंसर होस्पीटल संगरूर विखे 99 जून 2002 तक स्वेरे साड नोवे तो स्वेरे साड ग्यारावे तक तुसी होते इंटर्व्यू देन ज आसा कदेवा